गाईज मट्रोला ने अपना मोटो E6S फाइनली लॉंच कर दिया और इसका प्राइस रखा गया है लगबग 8,000 रुपे और वहीं पर हम आज इसका कमपेरिजन करने वाले हैं रियल्मी 3i के बीच में क्योंकि इसका प्राइस भी बिल्कुल सेम है कमपेरिजन टू मोटो E6S क यहीं पर हमें गोरिला गलास के प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाती है आगे बढ़ते हैं दोनी फोन की रैम और स्टोरे की तरव तो हमें Realme 3i में 3GB RAM देखने को मिल जाती है साथ में 32GB स्टोरेज और इसे हम बढ़ा सकते हैं 256GB तक वही पर Moto E6S में हमें 4GB RAM देखने को मिल जाती है साथ में 64GB के इंटरनल मेमरी और साथ में हम इसे 256GB तक बढ़ा सकते हैं आगे बात कर लेते हैं दोनी फोन्स के कैमरास की देखने को मिल जाता है वही पर अगर हम बात कर लें Moto E6S की तो इसमें सेम हमें 13GB 2MP का बैक कैमरा और 8MP का फ्रंट कैमरा विद बातर ड्रोप नोच के साथ देखने को मिल जाता है आगे बात कर लेते हैं दोनी फोन्स के प्रफॉर्मेंस की तो हमें Realme 3i में MediaTek Helio P60 मिल जाता है जो की 2GHz पर वर्क करता है साथ में हमें Mali G72 MP3 ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं वही पर Moto E6S में हमें MediaTek Helio P22 देखने को मिल जाते हैं 2GHz पर वर्क करते हैं और सांत में हमें पावर we are ge 83 20 ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं बात कर लेते हैं दोनी फोंस की बैटरी की तो यहां पर रियल में 3ang2 चार्जर मिल जाताएं वहीं पर और Moto E6S में हमें 3000 mAh की बैटरी मिलती है जिसमें हमें नोर्मल चार्जर 10W का मिल जाता है तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगते हैं तो प्लेस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए